अगर आपका सुभा उठके पेट साफ नहीं होता या बहुत जोर लगाना पड़ता है या टॉयलेट करने के बाद भी ऐसी फीलिंग बनी रहती है कि पेट अच्छे से साफ नहीं हुआ तो बस इस वीडियो को ध्यान से देख लेजिए आपकी प्रॉबलम सॉल्ट हो जाएग एक बहुत ही असान लेकिन असरदार नुस्खा जिसको अगर आपने हफ़ते में एक बार भी कर लिया तो सालों पुरानी कप तूट जाएगी आईए तो फिर बिना किसी देरी के शुरू करते हैं अगर ऐसे ही कुछ लक्षन आप भी महसूस करते हैं तो जान लीजिए कि आपकी आउंतों में गंदगी इकठी होती जा रही है और ये ना सिरफ आपकी आउंतों को कमजोर बना रही है बलकि इससे छोटी से लेकर बड़ी प्रॉब्लम्स पनपती हैं मुझ से बदबू आना गैस पास होने पे बहुत गंदी स्मेल आना खाना खाते ही पेट फूल जाना भूक लगना कम हो जाना स्किन पे दाग फोड़े फिंसी होने लग जाना और बाल जढ़ना इसके अरली सिम्टम्स हैं लेकिन ध्यान ना दें तो यही आगे जाके आईबियेस, पाइल्स और स्टमक अलसर जैसी प्रॉब्लम कर देती हैं इसलिए यह बहुत ही जरूरी है कि आप इस प्रॉब्लम को समझें ताकि इसे जड़ से ठीक कर सकें तीन ऐसी चीजे हैं जिन पे अगर आप ध्यान दें तो आपकी यह प्रॉब्लम 100% सॉल्ट हो जा लीकुड कॉंटेंट उपर की तरफ होने से जो आंतों में मल है यानि जो स्टूल है वो हमेशा सॉफ्ट रहता है साइस ऐसा मानती है कि आप कितनी असानी से स्टूल को पास कर पाएंगे यह इस बात पे डिपेंड करता है कि आपका स्टूल आंतों में जाके सॉफ्ट रहत इसलिए इन्हें आपको कट करने की जरूरत है एटलीस जो आप सुबा उठते ही चाए कॉफी पीते हैं उसकी जगा गरम पानी पीएं पूरा दिन जब हो सके गुनगुना पानी पीएं नहीं तो रूम टेंपरेचर पर पानी पीएं बरफ वाला ठंडा पानी भी ड्राइनेस करता है ब्रेकफास से एक घंटे बाद और लंच से आदा घंटे पहले तक खूब पानी पीएं इसी तरह लंच के एक घंटे बाद भी याद करके पानी पीएं दोस्तो वाटर इंटेक को बढ़ाने के लिए आपकी डेली डाइट में फ्रेश फ्रूट्स होने ही चाहिएं अमरूद, पका हुआ केला, थोड़ी क्वांटिटी में पपीता, छिलके समेच सेब और चार अंजीर भिवो के पानी के साथ लेने से आँटे मुलाइम होती है और सुबह एक ही बार पेट खुल कर साफ होता है नेक्स्ट बहुत जरूरी है फाइबर दोस्तो बहुत बार पुराना मल आंतों में चिपक जाता है और नए स्टूल को भी पास नहीं होने देता ऐसे में dietary fiber जाडू का काम करता है जो ना सिरफ आंतों में चिपके मल को खीच बाहर निकालता है बलकि stool की quantity को भी increase करता है समझने वाली बात ये है कि diet में fiber की कमी होती ही तब है जब हम मैदे से बनी चीजों का बहुत जादा इस्तिमाल करने लग जाते हैं समोसा, कचोरी, पिज़ा, बर्गर, मोमोज, ब्रेड, भटूरे इन सब में fiber ना के बराबर होता है अब यही सब चीजें जाके आंतों में चिपक जाती हैं जो पहले gas करती हैं बाद में cups कर देती हैं आपको इस fast food को जितना fast हो सके कम करना चाहिए जिस आटे से रोटी बनाते पॉस्टिक भी हो जाएगी दोस्तों ओट से एक ऐसा अनाज है जिसमें भरपूर मातरा में soluble और insoluble fiber होता है इसका आप breakfast में सबजियां डाल कर नमकीन दलिया बना सकते हैं या दूद में oatmeal बना कर खा सकते हैं दालों में भी जितना हो सके धुली डालों की जगा छिलके वा उनको constipation की दिक्कत नहीं हुई फिर जापान में 69,000 लोगों पे study हुई जिसमें फिर से यही बात सामने आई कि जिन लोगों का active lifestyle था उनके intestinal muscles better contract होने लगे blood flow increase हुआ जिससे उन्हें constipation की problem नहीं हुई यहां तक कि रोज simply walking करने से भी आपको फाइदा होगा लेकिन intestinal movement बहुत तेजी से बढ़ जाएगी वो है कपाल भाती यानि rapid exhalation लेकिन पेट साफ ना होने की दिक्कत के चलते अगर आप इस कपाल भाती को अपान वायू मुद्रा लगा कर करेंगे तो बहुत जल्दी फायदा होगा इस मुद्रा को लगाने के लिए index finger को अंगूठे क चोर की और ले जाएं फिर second और third finger से अंगूठे के inner tip को चुएं बस इस तरह हैं इस मुद्रा को लगा कर आप पांच मिनट भी कपाल भाती कर लें तो आतों में जो वायू के प्रकोप से मल रुका हुआ है वो असानी से बाहर आने लगेगा दोस्तों कपाल भाती इतना effective है कि इसे आयूर्वेद में तेज दोड़ने के बराबर माना गया है पांच मिनट कपाल भाती करने से पूरी बॉड़ी में blood flow बढ़ जाता है पेट और नीचे के अंगों की अच्छे से मसाज हो जाती है और पेट खुल के साफ होता है अब इससे पहले कि हम आयूर्वेदिक नुस्खे की बात करें कुछ ऐसी चोटी चोटी गलतियां हैं जिने हम अकसर अंदेखा कर जाते हैं लेकिन ये पेट साफ करने में दिक्कत करती हैं इन में सबसे इंपोर्टेंट है बहुत तेज खाना दोस्तों अगर आप पांच मिनट में जल्दी जल्दी पूरी धाली खतम कर देंगे तो उतना ही जादा टाइम आपको टॉलेट में बैठना पड़ सकता है इसलिए अराम से 15-20 मिनट लगा कर चबा चबा के खाना खाएं जिससे पेट को कम काम करना पड़े और खाना कहीं रुके नहीं फिर खाना खाने का कोई फिक्स टाइम ना होना बहुत जादा स्ट्रेस लेना आरो वाला पानी पीना और बिना बात के पेट साफ करने वाली दवाईयों पे डिपेंडेंट रहने से भी लॉंग टर्म में आतें इतनी कमजोर हो जाती हैं कि कॉंस्टिपेशन क्रॉनिक मोड ले लेती है इसलिए ऐसा ना हो आप पहले ही क्विक फ पर पढ़त के पहले थोड़ा पानी पी लेए फिर एक चमचंच 7 को एक ग्लास पानी में तब तक उबा ले Caleb जब गलास का आधा ग्लास पानी न रह जाए अब इसे चांद कर रख लें जब यह पानी हलका गुन-गुना हो जाए तो इसमें एक बड़ा चमच एरंडी का ते एक, दो, तीन बार भी मोशन पास हो सकता है पेट की पूरी सफाई हो जाएगी आंतों को मुलायम करता हुआ कैस्टर ओयल बाहर आएगा बस इसे हफते में एक ही बाहर करें और जब लगे कि आप प्रॉब्लम उतनी नहीं रही तो आप इसे 15 दिन में या महीने में एक बार भी कर सकते हैं दोस्तों पेट जब साफ रहता है तो चहरा अंदर से ग्लो करता है और बाहर से ग्लो करने के लिए मामा अर्थ का गार्डन ओफ ग्लो फेस सीरम एक जैन्विन आप्शन है भारती मार्केट में पैक घुमाके देखो आप पाएंगे कि इसमें ना तो सलफेट्स ना पैराबेंस ना इडिटीएस ना ही कोई आर्टिफिचल फ्रेग्रेंस या कलर डाला गया है इन फैक्ट लेमन, ओरेंज, पैशन फ्रूट और ग्लिसरेन से बना ये एक सेफ फॉर्मूलेशन है इसको यूज करने के लिए तीन से चार ड्रॉप्स फेस पे अपपड सर्कुलर मोशन में लगाएं ये सबी स्किन टाइप्स के लिए सूटेबल है मामा अर्थ का गार्डन ओफ ग्लो एसेंस सीरम खरीदने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये लिंक को क्लिक कीजिए स्पेशल डिस्काउंट कूपोन लगाना ना भूलें जिससे आपको मिलेगा 21% ओफ दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं ऐसे फूट्स के बारे में जिनमें दूट से भी जादा कैल्शियम है तो देखे इस वीडियो को माइन नेम इस विबेक आई थैंक यू सो मच पो वाचिंग